यदि प्रित्वी पर सभी मेधक समाप्त हो जाएं तो पारिस्थितिक तंत्र पर विनाशकारी प्रभाव पड़ेगा मेधक कीटो को नियंतरित करने में मदद करते हैं जो पौधों को नुकसान पहुचा सकते हैं मेधक भी मचली के भोजन के रूप में काम करते हैं जो एक महत्वपोर्न खादे श्रिंखला है यदि मेधक समाप्त हो जाए तो कीटों की संख्या बढ़ेगी जो पौधों को नुकसान पहुचाएगी इससे भोजन की कमी हो सकती है और यह भी हो सकता है कि कुछ पौधे प्रजातिया विलुप्त हो जाए मेधक की कमी से मचली की संख्या भी कम हो सकती है जो एक महत्वपोर्न खादे स्रोथ है कुल मिलाकर मेधक की कमी से पारिस्थितिक तंत्र पर गंबीर प्रभाव पढ़ेगा यह भोजन की कमी प्रजातियों की विलुप्तता और अन्य समस्याओं का कारण बन सकता है यहां कुछ विशिष्ट उदाहरन दिये गए है कि यदि सभी मेधक समाप्त हो जाए तो क्या होगा कीटों की संख्या बढ़ेगी जो पौधों को नुकसान पहुचाएगी इससे भोजन की कमी हो सकती है और यह भी हो सकता है कि कुछ पौधों प्रजातियां विलुप्त हो जाए मचली की संख्या कम हो सकती है जो एक महत्वपूर्ण खादिस रोध है मेधक की कमी से जलिये पारिस्थितिक तंत्र पर असर पड़ेगा क्योंकि मेधक मचली के लावा और अन्य छोटे जीवों को खाते है मेधक की कमी से पर्यावरण में कीटों की संख्या बढ़ेगी जो बीमारियों को फैलाने में सक्षम है मेधक की कमी से पारिस्थितिक तंत्र की स्थिर्टा पर असर पड़ेगा क्योंकि मेधक एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते है मेधक एक अत्यंत महत्वपूर्ण प्रानी है और उनका संरक्षन करना महत्वपूर्ण है हम मेंदकों को कई तरीकों से बचा सकते हैं जैसे कि उनके आवासों को संरक्षित करना कीत नाशकों के उप्योग को कम करना और मेंदकों के लिए भोजन और आश्रे प्रदान करना